आनन चतुरदशी शोगायात्रा को लेकर पुलिस प्रशासन ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली है इसको लेकर आज नयापुरे स्टेडियम में शहर पुलिस अधिक्षक डॉक्टर अमृता दुहन ने पूरे राजस्थान से आये पुलिस अधिकारियों पुलिस के जवानो को ब्रीफ करते हुए जुलूस मार्ग में अलर्ट रहने के दिशा निर्देश दिये उन्होंने कहा कि किसी भी प्रकार की घटना दुरगटना की सूचना तुरंत अपने सीनियर अधिकारी को दे उन्होंने बताया कि पूरे राजस्थान संभाग से जापता कोटा 2600 पुलिस कर्मी, 20 एडिशनल SP, 30 DYSP, 55 थाना प्रबारी, 20 थानेदार सहित, साधा वर्दी में भी पुलिस के जमान तेनात रहेंगे। करीब 5.5 किलो मिटर शोभायात्रा की जानकारी से भी पुलिस अधिकारियों को दे दी गई है। उन्होंने बताया कि शोभायात्रा के दोरान ट्रैफिक विवस्था डाइवर्ड को लेकर भी जानकारी दी गई है। बिल्कुल जो अनन्चतुरदशी का जो शोभायात्रा होती है कोटा शहर की वो बहुत भव्य बहुत बड़ी होती है। और पूरे राजस्थान में सबसे बड़ी जो बड़ा आयोजन है वो यहीं पर होता है। उसके लिए हमारी जो तयारियां है वो पूरी है। कोटा शहर कोटा रेंज वे राजस्थान के अन्य जिलों से हमें जापता मिला है। लगभग 3500 का जापता डिपलॉय होगा। आज अभी उनकी ब्रीफिंग कर दी गई है। पूरे रूट का जो विस्तरित रूप से उनको जानकारी दी गई है। तथा उनको पताया गया है कि उनकी क्या ब्यूटी पॉइंट पर क्या जिम्मेदारी रहेंगी। पूछ उनको समान्य जो दिशा निर्देश है वो दिये गए है। और हमारी जो कल की वेवस्ता के बारे में उनको सब ग्याद करा दिया गया है। जापते के नियोजन के साथ साथ ट्रैफिक की वेवस्ता भी सुचारू हो। इसके लिए भी हमने ध्यान रखा है। और उनकी ब्रीफिंग भी अलग से हो रही है और उसके लिए अलग से जो ट्रैफिक डाइवर्जन है वो भी आम जन को एक प्रेस नोट के माध्यम से आप सब के माध्यम से बता दिया जाएगा। सभी शहर के चपपे पर हमारे वर्दी में जो साधा वस्ता में बी सभी जैगे पर हमारे जो जापता है वो मौजूद रहेगा